एक बार किसी लडगी ने डॉक्टर कलाम से पूछा कि सर आप अपने लाइफ में इतने महान और सक्षेस्फूल कैसे हैं तो इस पर डॉक्टर कलाम ने सफल होने के ऐसे चार नियम बताए जिसे गर कोई इंसान फॉलो करता है तो वो भी अपने लाइफ में सक्सेस्फूल हो सकता है अगर आप भी सफलता कि वो चार नियम जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखें रूल नमबर वन एक ग्रेट एम यानि कि एक महान लक्ष बनाना दोस्तों जब आप सुबह घर से निकलते हैं तो आपको पता होता है कि आपको कहां जाना है और आप वहां पहुशते हैं सोचिए अगर आपको या पता ना हो कि आपको कहां जाना है तो भला आप क्या करेंगे इधर उधर भटकने में ही आपका समय व्यर्थ हो जाएगा ठीक इसी तरह अगर आपने अपने जीवन में कोई भी लक्ष नहीं बनाया है तो आप भी इसी तरह भटकते रहेंगे जिस इंसान के जिन्दगी में कोई भी लक्ष नहीं है तो उसकी जिन्दगी भटकी हुई है ना तो उसके अंदर इनर्जी है और ना ही एक ऐसा एकसाइटमेंट है जिसे की वो अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ सके इसलिए सबसे पहले अपनी जिन्दगी में एक महान लक्ष बनाईए रूल नमबर टू Continuously acquire knowledge यानि की लगातार अपने फिल्ड का knowledge इखठा करते रहना अगर आपको अपने जिवर में जो कुछ भी बनना है अगर आपको किसी भी फिल्ड में आगे बनना है तो आप उस फिल्ड का इतना knowledge इखठा कर लो कि जो आज तक किसी ने नहीं किया क्योंकि आपको अपने लाइफ में वो करना है जो आज तक किसी नहीं किया इस दुनिया में हर वैक्ती कम्याबी के सपने देखता है लेकिन उस कम्याबी को हासिर करने के लिए जो कठीन परिस्रम करना पड़ता है उसे बहुत कम लोगी कर पाते हैं इसलिए बहुत लोग अपने जीवन में एक महानलक्च होने के बावजूद भी असफल हो जाते हैं क्योंकि वो कड़ी मेहनत करने से डरते हैं याद रखिएगा कम्याबी सिर्फ उन्हीं के मुकदर में लिखी होती है जो कड़ी मेहनत करते हैं इस दुनिया में जितने भी लोग सक्सेस्फुल हुए हैं उन्होंने सिर्फ एक ही चीज़ पर जोर दिया है और वो है हार्ड वर्क इसलिए अपनी जिन्गी में इतनी कड़ी महनत करो कि एक दिन ऐसा आए कि कम्याबी आपके सामने घुटने टेक दे अगर आपने अपनी जिन्गी में एक लक्ष को चुना है और उस लक्ष को पाने के लिए आप जीज़ान लगा कर कड़ी महनत कर रहे हैं लेकिन कई बार ऐसा होता है कि उस लक्ष तक पहुशने के रास्ते में बहुत सी कठिनाईया मुँ फिलाए खड़ी मिलती है और हम उन कठिनाईयों का सामना करने से डरते हैं और असफल हो जाते हैं तो आपको आगे से एक बात ध्यान में रखना है कि चाहे कितने भी कठिनाईया कितने भी मुश्किले आपके सामने आए तो आपको पूरे विश्वास के साथ उन कठिनाईयों का सामना करना है क्योंकि जब आप उन कठिनाईयों का डटकर सामना करते हैं तो आपको अपने लक्ष तक पहुशने के रास्ते में कोई आगे बढ़ने से रोक नहीं सकता इसलिए जीवन में कितने भी मुश्किले क्यों ना है लेकिन कभी घबराना मत क्योंकि गिर कर उठने वाले को ही बाजगिर कहते हैं आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको सफलता कि ये चारो नियम समझ में आया हो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीस वीडियो को लाइक करें और अगर आप ऐसा ही मोटिवेशनल वीडियोज देखना चाहते हैं तो प्लीज मारे मोटिवेशनल टू चैनल को सब्सक्राइब कर ले तब तक के लिए स्वस्त रहिए और आगे बढ़ते रहिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद